One two three. Brain है, जो माइंड है, वो खुला हुआ है। अगर आपको सक्सेसफुल बनना
मिल सके कि हाँ अगर मैं पहुंच सकता हूँ तो आप भी पहुंच सकते हो। सो मेरा जो स्कोर था वो 100 के आसपास था। वहाँ से tricks and cheat code से मैंने इंप्रूव करके 180 के रेंज पे मैं लेकर के गया। अब ऐसा मत समझना कि ये ऑन that exam day हो गया।
So how this course will change your life, ठीक है, ये पॉइंटर नंबर 5 हमारा है। ए बी सी डी पांच पॉइंटर हम लोग देख चुके, चार देख चुके, पांचवा पॉइंटर हमारे पास में है। How this course will change your life, ठीक है।
तो देखो, और यहाँ पर मैंने आपके सामने क्वेश्चंस लिए हैं JEE Main के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैथमेटिक्स के 2022 के 25 जून के शिफ्ट 2 के मैंने यहाँ पर दो क्वेश्चंस आपके सामने उठा लिए हैं। और यहाँ पर मैंने आपको कुछ मैजिकल वेज दिखाने वाला हूँ जेईई के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के, ठीक है। Tricks and cheat codes आप में से बहुत सारे बच्चे हो सकता है पहली बार देख रहे हो मेरे वीडियोस को। Tricks and cheat code से यार हम लोग जो क्वेश्चंस एग्जाम में सॉल्व नहीं होते आपसे उनको कैसे सॉल्व करना है, ऑल्टरनेटिव मेथड से कैसे सॉल्व करना है, जुगाड़ लगा के कैसे सॉल्व करना है, ये हम लोग सीखते हैं, ठीक है ना। Tricks and cheat codes का फ्री प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 500 प्लस एपिसोड्स है यूट्यूब के अंदर में, आप फ्री प्लेलिस्ट जो अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। और साथ में Tricks and Cheat Codes का एक एक्सक्लूसिव पेड कोर्स होता है, उसमें enroll आप कर सकते हो, जिसका आप लोगों ने ट्रेलर भी देखा वीडियो के स्टार्टिंग में, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें जाकर के enroll कर लो। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है इसके अंदर में enroll कर चुके हैं, अपना स्कोर को इंप्रूव कर रहे हैं। अगर आपको भी इंप्रूव करना है JEE Main के पहले, जल्दी से जाकर के उसमें आप enroll कर लो, ठीक है ना। यहाँ पर यार हम लोग देखेंगे कुछ जुगाड़ू तरीका। अगर आपको, आप पहली बार आए हो तो आपका जो you know आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। अगर आप आते रहते हो इस चैनल पे Tricks and Cheat Codes देखते रहते हो तो आपको बहुत ज़्यादा you know मज़ा आएगा इसमें, ठीक है। देखो सबसे पहले <coughs> जो ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है। अब ट्रिक्स आपको उन क्वेश्चंस में लगाने हैं जो आपसे सॉल्व नहीं हो रहे, जाहिर सी बात है जो क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो रहे हैं वहां पर आपको छेड़खानी नहीं करनी है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, circle touches both the y axis and the line x plus y equal to zero. मान लो ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हुआ, अब क्या मैजिकल तरीका है इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का एग्जाम में जिससे कि आपका सही होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। सबसे पहले तो आप <coughs> सबसे पहले तो आप क्या करो, एनालाइज करो इसको, आप ना पहले ड्रॉ करने का ट्राई करो, ठीक है। तो ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ये हमारा क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया। ये क्या लाइन है हमारी, y equal to minus x. Y equal to minus x की लाइन कैसी होती है, ऐसी होती है 45 डिग्री पे, ठीक है ना। <clears throat> 45 degree y equal to minus x, ये हमारा जो है लाइन हो गया। अब लोकस ऑफ द सेंटर चाहिए, किसका सेंटर? एक ऐसा सर्कल हो जो दोनों को टच करता हो, वाई एक्सिस को भी और इस लाइन को भी, दोनों को टच करता हो, ठीक है। <coughs> तो अब ऐसे बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं। एक सर्कल मान लो ऐसा हो जाए, है ना, एक मान लो ऐसा हो जाए, ठीक है, बहुत सारे हो सकते हैं। एक मान लो ऐसा हो जाए, ऐसे बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं, समझ रहे हो, जो इन दोनों को टच करता हो, समझ रहे हो। बहुत अलग अलग कॉम्बिनेशन हमारे पास में बन सकते हैं, ठीक है। हो सकता है इधर बन जाए, इस तरीके से बन जाए इन दोनों को लेते हुए, ठीक है, इसको और इसको लेते हुए यहाँ से ऐसा बन जाए, ठीक है, इस तरीके से, समझ रहे हो, आपको फील आ रहा है, कुछ इस तरीके का बन जाए। सो बेसिकली बहुत सारे सर्कल्स हो सकते हैं जो वाई एक्सिस और ये जो लाइन है दोनों को जो है टच कर रहे हो। क्या आपको बात क्लियर है? अब देखो हमको क्या चाहिए, लोकस चाहिए, <clears throat> ठीक है। <clears throat> अब ऑब्वियस सी बात है, हम लोग को इक्वेशन चाहिए तो लोकस जो भी होता है वो हर सर्कल को सेटिस्फाई करेगा। मान लो ऐसे इनफाइनाइट सर्कल हो तो हमारा जो भी लोकस है वो हर एक इनफाइनाइट में जितने भी सर्कल्स होंगे उन सबके सेंटर को सेटिस्फाई करेगा, येस और नो, सबको सेटिस्फाई करेगा। तो आप क्या करो, कुछ मत करो, सिर्फ एक सर्कल इमेजिन कर लो। आप सिर्फ एक सर्कल ये वाला इमेजिन कर लो, चलो सिर्फ आप ये वाला जो सर्कल है ना, ये आपको दिखने में लग रहा है ना सर्कल जो दोनों को टच कर रहा हो, है ना, सुंदर बनाया डायग्राम मैंने। इसका सेंटर क्या होगा, यहां पर होगा। फील आ रही है? आप कुछ मत करो, बस इसका आप जो है कोऑर्डिनेट्स को इमेजिन कर लो, ठीक है। <coughs> तो इसका कोऑर्डिनेट होगा कुछ x कॉमा वाई, है ना, जिसमें वेरी श्योर है कि x की वैल्यू जो है वो नेगेटिव होगी और y की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव होगी। क्लियर है? अब ये वन ऑफ द सर्कल होगा, इनफाइनाइट सर्कल्स में से ये भी वन ऑफ द सर्कल होगा, तो ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। ऑप्शन ए और बी देखो एलिमिनेट हो जाएंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे साइन ऑपोजिट है। ऑप्शन ए में जैसे ही आप डालोगे एक्स को नेगेटिव डालोगे तो वाई आपका नेगेटिव आ जाएगा, यहाँ पर तो पॉजिटिव है। यहाँ आप एक्स नेगेटिव डालोगे वाई नेगेटिव आएगा, यहाँ पे तो पॉजिटिव है, तो दोनों क्या है, सेटिस्फाई नहीं कर रहा। पहला दोनों ऑप्शन आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ठीक है ना। <coughs> अब सवाल आता है सी और डी में, ध्यान से देखना। सी और डी में यहां पर आपका क्या है, y square minus x square is equal to two x y. Two x y को मैं नेगेटिव बोल दूं, टू एक्स वाई को मैं नेगेटिव बोल दूं, क्योंकि नेगेटिव इंटू पॉजिटिव का प्रोडक्ट होगा एक्स वाई में। सिमिलरली यहां पर मैं x square minus y square को मैं नेगेटिव बोल दूं, बोल सकता हूं। डैट मीन्स अगर सी ऑप्शन करेक्ट हुआ तो x square should be greater than y square या फिर x should be greater than y, तब ये नेगेटिव आ जाएगा। और अगर ये सही हुआ तो y should be greater than x, तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा। समझ रहे हो ना बात को? क्योंकि देखो छोटा माइनस बड़ा करोगे तभी तो नेगेटिव आएगा ना, ठीक है, छोटा माइनस बड़ा करोगे तभी नेगेटिव आएगा। तो अगर ये सही होगा तो ये होगा, अगर ये सही होगा तो ये होगा, राइट।
<coughs> आप बस डायग्राम में देख लो और मेरे को बता दो y बड़ा या x बड़ा मैग्नीट्यूड में। ये इतना सा x है लेकिन y देखो कितना ऊपर है, समझ रहे हो? अगर आप और एक सर्कल ऊपर बना लोगे यहाँ पर तो और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आप एक और सर्कल बना लो और उसका आप सेंटर इमेजिन करो तो आप देखोगे x तो इतना सा रहेगा लेकिन y देखो कितना बड़ा रहेगा, समझ रहे हो? तो y is greater than x, diagram से साफ समझ में आ रहा है। आप नीचे भी चले जाओगे तो भी वही होगा मैग्नीट्यूड में, आपको समझ में आ रहा है, राइट? तो y is greater than x, so y अगर ग्रेटर देन x है तो ये वैल्यू तो पॉजिटिव आएगी, तो RHS में नेगेटिव है तो ये वाला क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन डी आपका जो है सही हो गया। तो हमने क्या किया, बहुत सारे सर्कल्स होंगे, हमने उसमें से कोई एक सर्कल इमेजिन किया और उसके हिसाब से तीन ऑप्शन हमने एलिमिनेट किया। बहुत चालाकी से जादुई तरीका है JEE Main के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, ठीक है। अच्छा <coughs> आप बोलोगे सर क्या ऐसे ही सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे? नहीं, ऐसे सारे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, आपको माइंडसेट डेवलप करना पड़ेगा। Depending on the type of question आपको ट्रिक लगाना है। अब जैसे ये क्वेश्चन जब मैंने देखा तो मैंने ट्रिक लगाया पहली बार, ठीक है। अब मैं आकर के आपको यहाँ पर ट्रिक समझा रहा हूँ। अगर आपको ये समझना है कि आप ऑन स्पॉट कैसे ट्रिक्स लगाओगे एग्जाम में बैठ के, कई बार बच्चों को लगता है ना एग्जाम में बैठ के कैसे ट्रिक लगाएंगे, ऑन स्पॉट कैसे ट्रिक लगा लेंगे, तो यार उसके लिए आपको कोर्स में एनरोल करना पड़ेगा। वहां पर आपको ऑन स्पॉट ट्रिक्स कैसे लगाना होता है, सोचना कैसे होता है, माइंडसेट क्या होता है, पूरे उसके जड़ में सारी चीज़ें आपको समझाई जाती है। वहां पर डेडिकेटेड एपिसोड्स होते हैं, ठीक है। 20 एपिसोड हमारे होंगे 2023 के कोर्स में, और अभी अगर एनरोल करते हो आप तो आपको 2022 का कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, ठीक है ना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पर जाकर के आप डिटेल्स को चेकआउट करो एंड उसके बाद में आप एनरोल करो। काफी शानदार कोर्स है, काफी आपका स्कोर जो इंप्रूव हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, <coughs> अगर आप अभी तक यहां तक टिके हुए हो ना तो you deserve to see this question. ये क्वेश्चन जब आप देखोगे आपका दिल बोलेगा हड़प्पा, मतलब मजा आ जाएगा। नेक्स्ट लेवल मैजिकल टेक्निक है सॉल्व करने का। नॉर्मल बच्चा क्या बोलेगा, अरे बाप रे बाप औकात के बाहर है, क्वेश्चन तो सॉल्व ही नहीं हो रहा। लेकिन हमारे बच्चे क्या बोलेंगे, हमारे बच्चे बोलेंगे ट्राई करके देखते हैं। सो बेसिकली क्या होगा, 15 पाई बाई 4 है क्या, देखो 15 पाई बाई 4 मतलब 15 into one eighty degree by 4, one eighty by four is like a 45 degree, तो 45 डिग्री को 15 बार ले लो, ठीक है। 45 degree, 45 degree, 45 degree, 45 degree, 4 बार हुआ, 5 6 बार हुआ, 7 8 बार हुआ, 9 10 बार हुआ, 11 12 बार हुआ, 13 14 बार हुआ, 15 बार कहाँ पहुंचेगा, यहां पहुंचेगा, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री यहां पे पहुंचेगा, यस और नो। अब आप मेरे को सिंपल सा बात बताओ, ऑल साइन टेन कॉस तो आपको पता है ना, ऑल साइन टेन कॉस आपको पता है ना। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, पॉजिटिव होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो भले ही ये माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल है 15 पाई बाई 4 को कन्वर्ट करने पर, स्टिल जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, प्लस की वैल्यू आएगी, कॉस 45 वन बाई रूट टू आपको पता है। तो ये क्या हो जाएगा, this will turn out to be tan inverse one by root two minus one divided by sine forty five degree, आपको पता है वन बाई रूट टू ही होता है, ये हो जाएगा। अब जब आप एलसीएम लोगे यहाँ पर तो ऊपर आ जाएगा वन माइनस रूट टू और ये आपका जो है कट जाएगा, क्लियर है ना। <coughs> तो ये कुल मिला के आपका बचेगा tan inverse one minus root two, इसको आपको जो है सॉल्व करना है। क्या आपको बात क्लियर है? अब वन माइनस रूट टू का मतलब क्या होता है? वन माइनस रूट टू का मतलब होता है tan inverse one minus root two मतलब वन पॉइंट फोर। तो इसको हम लोग रफली बोल सकते हैं tan inverse minus zero point four, yes और नो? अब tan of minus theta is minus tan theta, ये बच्चे बच्चे को पता है, है ना? Tan of minus theta is minus tan theta, ठीक है। फोर्थ क्वाड्रेंट में देखो tan नेगेटिव होता है, सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है, इसीलिए <coughs> चारों के चारों ऑप्शन में आपके क्या है, नेगेटिव साइन है। क्लियर है? तो नेगेटिव तो होगा ही होगा। अब आप मैग्नीट्यूड देखो 0.4 की मैग्नीट्यूड है, ठीक है। अब आप सिर्फ फोकस करो कि tan 0 डिग्री जो होता है वो कितना होता है, 0 होता है। tan 30 डिग्री जो होता है वो कितना होता है, वन बाई रूट थ्री होता है। वन बाई रूट थ्री मतलब पता है आपको कितना होता है, one by root three is like a one by one point seven, ten upon seventeen. तो ये ना अप्रोक्सीमेटली ना 0.6 के आसपास आ जाता है, रफली, रफली बोल रहा हूं मैं, ये 0.6 के आसपास आ जाता है, ठीक है। फिर आपका tan 45 डिग्री होता है जो कि कितना होता है, 1 के बराबर होता है, एंड फिर धीरे धीरे वैल्यू बढ़ती जाती है, tan 90 जो है वो आपका इन्फिनिटी हो जाता है, राइट, यस और नो। अब देखो <coughs> अगर tan 30 0.4 है और tan 0 0 है, दैट मीन्स 0.4 जो है वो 30 से भी छोटा है, है ना। देखो 0 पे 0 आ रहा है और 30 पे 0.6 आ रहा है, तो ये तो फिर भी 0.4 है, तो ये तो 30 से भी कम होगा। ग्रेजुअली वैल्यू बढ़ रही है 0 से 0.6 तक, तो ये 0.4 जो है ये 30 से भी कम होगा। अब 30 का मतलब क्या है, पाई बाई सिक्स। 30 का मतलब क्या है, पाई बाई सिक्स। तो हमारा जो आंसर होगा पाई बाई सिक्स से भी छोटा होगा, पाई बाई सिक्स से भी छोटा होगा, with a minus sign obviously. Magnitude में बात करें तो पाई बाई सिक्स से भी छोटा होगा। <coughs> अब आप सिंपल देखो, पाई बाई फोर जो है वो पाई बाई सिक्स से बड़ा है, काट दो। फाइव पाई बाई ट्वेल्व भी बड़ा है, काट दो। फोर पाई बाई नाइन भी बड़ा है, काट दो। सिर्फ और सिर्फ पाई बाई एट है जो पाई बाई सिक्स से भी मैग्नीट्यूड में छोटा है, और मैग्नीट्यूड के साथ में जो माइनस साइन है वो तो रहेगा ही, क्योंकि tan of minus theta is minus tan theta, so answer will be B. Next level magical technique to solve a JEE Main question, जुगाड़, नेक्स्ट लेवल जुगाड़। ये आपको कहीं नहीं दिखेगा, पूरे यूट्यूब में छान मारो कहीं नहीं दिखेगा आपको। हमारे वीडियोस लोग कॉपी करके बना, ये सारी चीज़ें मेरे दिमाग से आ रही है एक्चुअली, मैं किसी, किसी किताब में भी नहीं लिखा हुआ है ये सब, ठीक है। प्रोबेबली हम पहली किताब लिखेंगे इन सारी चीज़ों पे, तो ये सारी चीज़ें मेरे दिमाग से आ रही हैं, तो ये चीज़ें आपको कहीं भी और नहीं मिलेंगी। इंस्टेंटली क्वेश्चंस देखा और ट्रिक सोचा, फिर आपके सामने इंस्टेंटली आकर के वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा है ना तो आप डेफिनेटली यार कोर्स के अंदर में आ जाओ। कोर्स के अंदर में आपका जो गेम है ना वो पूरा नेक्स्ट लेवल में लेकर के चला जाऊंगा। JEE Main 2023 के लिए आपको पूरा मैं रेडी कर दूंगा, ट्रिक्स एंड चीट कोड्स के एंगल से, लॉजिकल बेस्ड कैलकुलेशंस के एंगल से, साइंटिफिक स्टडी टेक्निक्स आपको बताऊंगा, कम टाइम में कैसे आपको पढ़ना है, सारे स्ट्रैटेजीज, सब कुछ, मेरे पूरे एक्सपीरियंसेस, सब कुछ आपको पता चलेंगे, ठीक है ना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके जरूर से उसके अंदर में एनरोल करना, और ये दोनों ट्रिक आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में आप जरूर से बताना, ठीक है ना। बाकी तो बस यही बात है।
यार आई होप आपको ट्रिक्स एंड चीट कोड्स की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना अपने बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म का मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ वीडियो जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।